स्टॉक जी मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्तवी शेक्षिरम और आज हम बात करने वाल हैं शांदार स्टॉक हैप्यस्ट माइंड के बारे में तो आज के दिन थोड़ी बहुत गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है देखें तो जाने कि 11 अक्टॉबर के दिन 1388 रुपे पर ये शांदार स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिख रहा है उस्तो सपोर्ट की बारे में बात करूं तो देखें एक स्टॉंगली सपोर्ट बना हुआ है 1357 रुपे 63 पैसे का अगर ये गिरावट जारी रहती है और 1357 रुपे का इस सपोर्ट टूटता है दो फिर ये स्टॉक आपको 1300 रुपे की तरफ लोगता हुआ दिखाई देने वाला जारी रहती है लेकिन अगर यहां से एक अप मूव आता हुआ दिखता है तो जल्द ही 1450 रुपे की टार्गेट आपको अचीव करता हुआ दिखेगा ये स्टॉक ऊ लाती है तो देखिए दोस्तों आप हम बात करेंगे कि यहां पर हमें क्या रणनीती अपना कर चलनी चाहिए, क्या हम यहां पर फ्रेश बाइंग कर सकते हैं क्या नहीं दोस्तों हमारे इसापpell से अभी आपको फ्रेश बाइंग से हैपि़ेच मैंड में बचके चलना चाहिए आपको fresh buying का मौकर जो मिलता है वो 1436 रुपे के ऊपर आप इसमें fresh buying करके चल सकते हैं 1436 रुपे यह से ऊपर अगर आपको मिलता है तो बिल्कुल इसमें fresh buying आप करके चल सकते हैं अगर अब बात करें stop loss की तो हमारे सबसे 1380 रुपीज का stop loss एक अच्छा खासा stop loss है आप चाहें तो यहाँ पर stop loss लगा कर भी काम कर सकते हैं तो यही रंडिती आपको पनानी है इस समय happiest mind stock में आप चाहें तो अपनी खुद के analysis थोड़ी बहुत अपनी खुद की research ज़रूर करें invest करने से पहले तो यहीं बताने के लिए हमने वीडियो बनाए थी आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें share करें और subscribe करें इसे प्रिकार की धमा के तारे वीडियोस लाता रहूंगा आपके लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद